Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE, जहां मैं बात करती हूं यूएई और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे यूएई में एक नए वीज़ा का अनाउंसमेंट हुआ है, उसके रिक्वायरमेंट का अनाउंसमेंट हुआ है, क्या है पूरा अपडेट जानने के लिए आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक के देखिएगा ताकि पूरा अपडेट आप सबको पता चल सके। तो दोस्तों five years multiple entry tourist visa का अनाउंसमेंट, उसके टर्म्स एंड कंडीशन का अनाउंसमेंट हुआ है 2024 का, कि इस समय पे रीसेंट अपडेट क्या है five years multiple entry visa को लेकर, क्योंकि इस वीज़ा का डिमांड इस समय पे बहुत ज़्यादा हो गया है, लोग बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट कर रहे थे और इसको लॉन्च भी कर दिया गया है। वैसे इसका अनाउंसमेंट पहले हुआ था लेकिन रिक्वायरमेंट्स में कुछ फ़र्क है जो मैं आज बताऊंगी आपको। तो सबसे पहले देखिए, अगर आप टूरिस्ट हैं या आपका फ्रिक्वेंटली आना जाना है मीटिंग पर्पस के लिए, या फिर आपके पेरेंट्स हैं, आपके बच्चे हैं जो पाँच साल में बार बार आना चाहते हैं, तो उनको क्या करना होता था, बार बार विजिट वीज़ा अप्लाई करना होता था। लेकिन इस समय अगर आप पाँच साल का मल्टीपल एंट्री टूरिस्ट वीज़ा लेकर रख देंगे तो पाँच साल में आप कभी भी एंट्री कर सकते हैं। ये सारे नेशनलिटीज़ के लिए हैं और एक बार जब आप एंट्री करते हैं तो अप टू 90 डेज़ आप इसमें रह सकते हैं, नब्बे दिन तक रह सकते हैं आप इसमें इजीली, कोई दिक्कत नहीं होगी। और आपका जो स्टे पीरियड है अगर वो नब्बे दिन से ज़्यादा हो सकता है तो उसमें आपको एक फ़ीस देनी होती है, जिसमें मान लीजिए वो फ़ाइन नहीं बोल रहे हैं, उसको एक फ़ीस देनी होती है जिसमें आपका जो टाइम पीरियड है उसको आप एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। ऐसी बहुत सारी व्यवस्था है इसमें। अच्छा, ये जो वीज़ा है इसके क्या रिक्वायरमेंट्स हैं? इसमें जो वीज़ा के रिक्वायरमेंट्स है वो तो पासपोर्ट, फ़ोटो, ये सारी चीज़ें है ही। इसके साथ आपको सिक्स मंथ्स का जो है वो बैंक स्टेटमेंट आपका देना होगा या सैलरी स्टेटमेंट आपको देना होगा। और आपके जो बैंक अकाउंट में है वो चार हज़ार यूएसडी में होना, आप अपने करेंसी में उसको कन्वर्ट कर सकते हैं, फोर थाउजेंड डॉलर्स मिनिमम होना चाहिए। आप उसको कन्वर्ट कर लीजिए और उतना आपका होना चाहिए, ठीक है। बैंक स्टेटमेंट हो गया लास्ट सिक्स मंथ्स का, उसमें बैलेंस होना चाहिए यूएसडी फोर थाउजेंड। उसके बाद आपको three thousand twenty five I think dirhams में डिपॉजिट देना होगा जो कि रिफंडेबल होगा। अगर किसी भी तरीके का फ़ाइन, आपके ऊपर कोई तरीके का केस वगैरह नहीं होता है तो ये पूरा पूरा आपको रिफंड कर दिया जाएगा जब आपका वीज़ा ख़त्म होगा। तो ये अमाउंट है थ्री थाउजेंड ट्वेंटी फाइव दिरहम्स, ठीक है। उसके बाद जो है कब तक ये आपको मिल जाएगा, तो eight to ten working days में ये वीज़ा आपको इशू हो जाता है। बहुत फास्ट सर्विस है इस वीज़ा की।
फीस क्या है? तो फीस ये लगभग लगभग ना आपको साढ़े तीन हज़ार दिरहम तक का पड़ेगा। टू थाउजेंड दिरहम जो है इसका एप्लीकेशन प्रोसेसिंग चार्ज है। उसके बाद धीरे धीरे सारी चीज़ें आपका होगा। लास्ट में लगभग जो होता है वो तीन साढ़े तीन हज़ार दिरहम में आपका आएगा इस वीज़ा का कॉस्ट, जो पाँच साल का होता है। पाँच साल में आप मल्टीपल एंट्री ले सकते हैं, नाइन्टी डेज तक रह सकते हैं। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखें। और कहाँ से अप्लाई करना है, तो अगर आप यूएई में मौजूद हैं, किसी के लिए लेना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ से अप्लाई करवा सकते हैं। आईसीपी या जीडीआरएफए की ऐप से हो जाएगा। अगर आप लोग आउटसाइड द यूएई में हैं तो आप लोग जो हैं एमर सेंटर्स, टाइपिंग सेंटर्स जो यूएई में ऑथोराइज्ड हैं वहाँ से आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं और वहाँ से भी वीज़ा ले सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा आप किसी भी रिलायबल एजेंट से ये वीज़ा ले सकते हैं, उनके पास भी अवेलेबल है। तो तीन जगह से आप ले सकते हैं, डायरेक्ट ऐप से, आईसीपी जीडीआरएफए की ऐप से, सेकंड हो गया टाइपिंग सेंटर्स या एमर सेंटर्स से, थर्ड हो गया किसी भी ट्रैवल एजेंट से। तो गाइज आई होप इस वीडियो में सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी इससे रिलेटेड। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.